I hope आप सभी अच्छे होंगे। तो स्टूडेंट्स, आज के इस वीडियो में हम पूरा डिटेल से एक्सप्लेन करने वाले हैं, पूरा डिटेल के साथ हम डिस्कस करेंगे IIT JAM 2022 के लिए मैथमेटिक्स का क्या seat matrix है, यानी जो मैथ्स से जिन्होंने पेपर दिया है वो स्टूडेंट कौन कौन से प्रोग्राम में, कौन कौन से आईआईटी में कहाँ कहाँ एडमिशन ले सकते हैं, तो सभी कैटेगरीज के लिए डिस्कस करेंगे, general, EWS, OBC, SC and PWD। तो सभी आईआईटीज़ का हम डिस्कस करेंगे और जिन आईआईटीज़ में एक से ज़्यादा ब्रांच है तो उनका भी हम डिटेल से डिस्कस करेंगे। स्टूडेंट्स स्टूडेंट चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, अदरवाइज वीडियो को लाइक शेयर करना मत भूलना। स्टूडेंट्स, काफ़ी मेहनत लगता है, काफ़ी टाइम स्पेंड करना होता है इस तरह के वीडियो में, इस तरह के एनालिसिस में। स्टूडेंट्स, इसमें एसटी कैटेगरी को इंक्लूड नहीं किया है, एसटी कैटेगरी को इंक्लूड नहीं किया है, उसके लिए हम डिटेल से अलग से वीडियो बना देंगे। और जहां पर प्लस का, प्लस के बाद में जो नंबर है प्लस वन प्लस टू, तो प्लस वन ये प्लस टू ये नंबर उनके लिए, ये सीट उनके लिए जो पीडब्ल्यूडी कैटेगरी पीडब्ल्यूडी कैटेगरी से बिलोंग करते हैं, जो विकलांग स्टूडेंट है उनके लिए सीट नंबर है। बाकी जो नॉर्मल नंबर है वो कैटेगरी वाइज है। तो स्टूडेंट्स, सबसे पहले हम बात करते हैं IIT Bombay में। सबसे पहले हम बात करते हैं IIT Bombay में। IIT Bombay में मैथ्स वाले स्टूडेंट के लिए, मैथ्स वाले स्टूडेंट्स के लिए चार ब्रांच हैं। एक तो आपके MSc mathematics है ही, आप जिसके बारे में जानते हो, उसमें जनरल की सीट चौदह है और एक सीट जनरल के अंदर पीडब्ल्यूडी स्टूडेंट की है, तो टोटल आपकी पंद्रह सीट होगी जनरल के लिए एमएससी मैथ्स में। क्योंकि अगर कोई पीडब्ल्यूडी स्टूडेंट नहीं पहुंचता है उस कैटेगरी का तो वो सीट जो है उसी कैटेगरी के स्टूडेंट को दी जाती है। जैसे ईडब्ल्यूएस में एक सीट पीडब्ल्यूडी की है, अगर ईडब्ल्यूएस में अगर पीडब्ल्यूडी का स्टूडेंट नहीं आएगा इस सीट पर तो ये सीट जो है ये ईडब्ल्यूएस वाले स्टूडेंट को मिल जाएगी, तो ईडब्ल्यू ईडब्ल्यूएस में चार सीट हो जाएगी। इसी प्रकार ओबीसी में दस सीट है, एससी में छः सीट है। टोटल कितनी सीट है, कौन कौन से प्रोग्राम के लिए टोटल कितनी सीट है, कैटेगरी वाइज कितनी सीट है टोटल मैथ्स वाले स्टूडेंट के लिए, सारा हम आगे डिटेल से डिस्कस करेंगे। सब कुछ टोटल पूरा एनालिसिस आपको स्टूडेंट्स मिलेगा। इससे बेहतर वीडियो, इससे बेहतर चैनल आपको IIT JAM counselling के लिए कहीं नहीं मिलने वाला स्टूडेंट्स। तो चैनल को सब्सक्राइब अभी भी नहीं किया तो ज़रूर कर लें। इसी प्रकार एनर्जी साइंस, एनर्जी साइंस में स्टूडेंट्स आप एमएससी प्लस पीएचडी कर सकते हो, एमएससी करके भी आप छोड़ सकते हो, अदरवाइज आप एमएससी प्लस पीएचडी कर सकते हो। ये जो तीनों कोर्स है आपका, एनर्जी साइंस, एनवायरनमेंट साइंस और ऑपरेशन रिसर्च, ये तीनों आपके आईपीएचडी हैं। आईपीएचडी का मतलब क्या होता है, जिसमें एमएससी प्लस पीएचडी होती है। तो स्टूडेंट्स एनर्जी में आप देख रहे हैं जनरल के लिए नौ सीट है, ईडब्ल्यूएस के लिए दो सीट है और ओबीसी के लिए छः सीट है और एससी के लिए दो सीट नॉर्मल है और एक पीडब्ल्यूडी रिजर्वेशन की है। इसी प्रकार एनवायरनमेंट साइंस में आप देख पा रहे होंगे स्टूडेंट्स टोटल पाँच सीट है और एक सीट ईडब्ल्यूएस की है, ओबीसी की तीन सीट है और एससी की दो सीट है। इसी प्रकार ऑपरेशन रिसर्च, ऑपरेशन रिसर्च में मैथ्स वाले स्टूडेंट भी जा सकते हैं और जो मैथमेटिकल स्टैटिक्स वाले स्टूडेंट है वो भी एमएस वाले स्टूडेंट भी जा सकते हैं। तो इसमें टोटल छः सीट है और ईडब्ल्यूएस में दो सीट है और ओबीसी में चार सीट है और एससी में दो सीट है। इसी प्रकार स्टूडेंट्स IIT Bhilai जो आपकी न्यू आईआईटी जिसको आप कहते हो या लोअर आईआईटी जिसको आप कहते हो, उसमें अगर बात करें तो जनरल की सीट पाँच है, ईडब्ल्यूएस की दो है और ओबीसी की तीन सीट है और एससी की एक सीट है। IIT Bhubaneswar की बात करें तो उसमें आपको पता है दो टाइप के कोर्स हैं, एक तो आपका आईपीएचडी मैथमेटिक्स में, एक आपका जो है एटमॉस्फेयर एंड ओशियन रिसर्च का प्रोग्राम है। तो दोनों में सीट आप देख पा रहे होंगे, जनरल की सीट दोनों में दस दस है आपकी, और इसके साथ ही आपकी ईडब्ल्यूएस की आईपीएचडी में आपकी तीन है और ओशियन रिसर्च में आपकी दो सीट है। इसी प्रकार ओबीसी में दोनों में छः छः सीट है और इसमें आईपीएचडी में तीन है मैथ्स में और ओशियन रिसर्च में आपकी चार सीट है एससी कैटेगरी के लिए। इसी प्रकार बात करें हम IIT Delhi के लिए तो स्टूडेंट्स IIT Delhi की अगर आप देख पा रहे होंगे, IIT Delhi में MSc maths जनरल के लिए अट्ठाईस सीट है, ईडब्ल्यूएस के लिए सात सीट है, ओबीसी के लिए आपकी अठारह सीट है और एससी की दस सीट है। बात करें IIT Dhanbad तो IIT Dhanbad में आपको पता है कि आपकी प्योर मैथमेटिक्स नहीं है, IIT Dhanbad में MSc mathematics and computing है, जहां पर आपकी टोटल सीट बाईस है जनरल कैटेगरी में और ईडब्ल्यूएस में छः सीट है और इसी प्रकार आपकी ओबीसी में पंद्रह सीट है और इसी प्रकार एससी कैटेगरी में आपकी आठ सीट है। बात करें IIT GANDHINAGR तो IIT GANDHINAGR में MSc Mathematics है, वहाँ पर जनरल की सीट पंद्रह है, ओबीसी की सीट पाँच है और इसी प्रकार आप देख पा रहे होंगे ओबीसी की सीट ग्यारह है और एससी की सीट पाँच है। इसी प्रकार IIT Hyderabad में मैथ्स, IIT Hyderabad में मैथ्स भी है और IIT Hyderabad में मैथ्स एंड कंप्यूटिंग भी है, दोनों ब्रांच अवेलेबल है, जो आपको अच्छी लगे उसमें एडमिशन ले सकते हैं। तो इसमें आपका ग्यारह सीट है जनरल के लिए और ईडब्ल्यूएस के लिए दो है और ओबीसी के लिए छः सीट है और एससी के लिए चार सीट है। IIT Guwahati जिसके बारे में आप जानते होंगे बहुत अच्छा प्लेसमेंट अवेलेबल है, यहाँ पर मैथ्स एंड कंप्यूटिंग ब्रांच है, MSc in mathematics and computing. यहाँ पर टोटल जनरल के लिए सीट अगर बात करें, ये जनरल की सीट है, टोटल सीट नहीं है, जनरल की सीट है तेईस और ईडब्ल्यूएस की छः सीट है और ओबीसी की सिक्सटीन सीट है और ये एससी की टेन सीट है। इसी प्रकार हम बात करें IIT Indore की, इंदौर में आपके जनरल की आठ सीट है जिसमें MSc Mathematics है और ईडब्ल्यूएस की दो सीट है और ये आप देख पा रहे होंगे इधर ओबीसी की पाँच सीट है और ये आपकी एससी की तीन सीट है। IIT Jodhpur में दो ब्रांच है, आपको पता होगा, MSc Mathematics दो साल का प्रोग्राम है जिसमें जनरल की आठ सीट है, ईडब्ल्यूएस की दो सीट है और ओबीसी की पाँच और एससी की चार है। इसी प्रकार IIT Jodhpur में एक प्रोग्राम और है चार साल का जिसमें एमएससी प्लस एमटेक होती है, जिसमें जनरल की सीट कितनी है, तीन सीट है, ओबीसी की तीन सीट है, ईडब्ल्यूएस की एक सीट है और एससी की दो सीट है। बात करें IIT Kanpur, बहुत सारे स्टूडेंट की चॉइस होती है, टॉप आईआईटीज है जिसमें जनरल की सीट जो है MSc Mathematics है, यहाँ पर जनरल की सीट बीस है, ओबीसी की तेरह है और ईडब्ल्यूएस की पाँच सीट है और यहाँ पर एससी की सात सीट है। IIT Kharagpur बहुत सारे स्टूडेंट का सपना होता है यहाँ पर स्टडी करना, तो यहाँ पर जनरल कैटेगरी की सीट है वो पंद्रह है, ओबीसी की दस है, ईडब्ल्यूएस की चार है और एससी की छः सीट है। यहाँ पर एससी में एक सीट जो है वो रिजर्वेशन है, किसका, पीडब्ल्यूडी रिजर्वेशन। IIT Madras बहुत सारे स्टूडेंट का सपना होता है, ये भी बहुत टॉप आईआईटीज़ हैं। यहाँ पर टोटल जनरल की सीट बीस है, एमएससी मैथमेटिक्स अवेलेबल है यहाँ पर, और ईडब्ल्यूएस की पाँच सीट है, ओबीसी की तेरह सीट है और एससी की सात सीट है। IIT Mandi, जहाँ पर आप ध्यान रखना IIT Mandi में कौन सी ब्रांच है, अप्लाइड मैथमेटिक्स, अप्लाइड मैथमेटिक्स। तो स्टूडेंट यहाँ पर जनरल की बीस सीट है, ईडब्ल्यूएस की पाँच सीट है और यहाँ पर ओबीसी की चौदह सीट है और एससी की सात सीट है। IIT PALAKKAD जो न्यू आईआईटी हाल ही में ओपन हुआ है, जिसमें एमएससी कोर्स लॉन्च हुआ है, एमएससी मैथमेटिक्स है, वहाँ पर आठ हमारे तमाम स्टूडेंट वहाँ स्टडी भी कर रहे हैं। हमारे स्टूडेंट तो लगभग जितने भी आईआईटी, एनआईटी, सेंट्रल यूनिवर्सिटीज है, हर जगह स्टूडेंट्स मिल जाएंगे। तो IIT PALAKKAD में आप देख पा रहे होंगे जनरल में आठ सीट है, ओबीसी में छः सीट है, ईडब्ल्यूएस में दो है और एससी में तीन सीट है। इसी प्रकार बात करें पटना की, तो पटना में ओबीसी में आठ सीट है, ईडब्ल्यूएस में तीन है और जनरल में तेरह सीट है, plus EWS sorry PWD reservation, और एससी में चार सीट है। IIT Roorkee बहुत सारे स्टूडेंट का सपना होता है एमएससी मैथ, तो वहाँ पर जनरल की पंद्रह सीट है, ओबीसी की दस सीट है, ईडब्ल्यूएस की चार सीट है और यहाँ पर देख पा रहे होंगे, ध्यान दीजिए एससी की छः सीट है प्लस एक सीट रिजर्वेशन है पीडब्ल्यूडी का, जो विकलांग स्टूडेंट है। IIT Ropar नया भी नहीं कह सकते इसको, लगभग नया मानते काफ़ी स्टूडेंट, तो इसमें दस सीट है जनरल के लिए, तीन सीट है ईडब्ल्यूएस के लिए और सात सीट है आपकी ओबीसी के लिए और तीन सीट है आपकी एससी के लिए। IIT TIRUPATI हाल ही में यहाँ कोर्स एक नया न्यू डिजाइनेड कोर्स आप इसको कह सकते हो जो लॉन्च हुआ है, जो MSc mathematics and statistics है, MSc mathematics and statistics, जहाँ पे स्टैटिक्स वाले स्टूडेंट भी एडमिशन ले सकते हैं और मैथ्स वाले स्टूडेंट भी एडमिशन ले सकते हैं। यहाँ पर जनरल की सीट छः है, ओबीसी की तीन है, ईडब्ल्यूएस की दो है और एससी की दो है। और स्टूडेंट आपको पता होगा हाल ही में आईआईटी जम्मू भी पांच कोर्स लॉन्च कर चुकी है, तो उसमें एक एमएससी मैथमेटिक्स भी है, दो साल का प्रोग्राम है। इसकी अभी सीट कंफर्म नहीं हुई है, इसकी सीट अभी कंफर्म नहीं हुई है। तो एक लगभग एक आइडिया लगाए लगा रहे हैं हम पिछले साठ सालों के अनुभव के अकॉर्डिंग कि लगभग इसमें जनरल की दस सीटें होने वाली है, ईडब्ल्यूएस की तीन सीटें और ओबीसी की छः सीटें होने वाली है और एससी की तीन सीटें होने वाली है। इसी में आपका एक दो सीट में पीडब्ल्यूडी रिजर्वेशन भी होगा। तो लगभग स्टूडेंट्स आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे टोटल सीट जनरल कैटेगरी के स्टूडेंट के लिए, जनरल कैटेगरी के स्टूडेंट के लिए एमएससी मैथमेटिक्स में या MSc mathematics and computing branch में या आईपीएचडी में टोटल सीट जो है, टोटल सीट जितनी भी सीट अवेलेबल है जनरल वालों के लिए वो 316 सीट है, 316। और इसी प्रकार टोटल सीट ईडब्ल्यूएस वालों के लिए कितनी है, 82 है और ओबीसी वालों के लिए 207 सीट आप देख पा रहे होंगे लगभग। और ये एक एक्यूरेट तो जब जम्मू की सीट निकल कर आएगी कितनी है तभी ये एक्यूरेट बता पाएंगे, लगभग यही रहेगा आपका। और एससी कैटेगरी के लिए आपका 115 सीट है, 100।
15। तो ये स्टूडेंट्स आप टोटल सीट देख पा रहे होंगे। एक बात और ध्यान रखना, आपको ऐसे टेंशन नहीं लेना है ईडब्ल्यूएस वालों को। स्टूडेंट्स अगर आपकी रैंक अच्छी रही तो जनरल कैटेगरी के अंदर ओबीसी वाले भी जा सकते हैं, ईडब्ल्यूएस वाले भी जा सकते हैं और एससी एसटी वाले भी जा सकते हैं। आप अपनी अपर की कैटेगरी में जा सकते हो, लेकिन जनरल वाले रिजर्वेशन कैटेगरी में नहीं आ सकते, ये ध्यान रखना। और यहाँ पे मैंने कुछ इंस्ट्रक्शन भी दिए हैं, ये आप रीड कर लेना जरूर, क्योंकि एसटी कैटेगरी का हम अलग से एक टेबल बनाएंगे। इसके साथ स्टूडेंट्स आपको बहुत सारे स्टूडेंट का ये डाउट होता है कि सर हम अपनी कैटेगरी को कैसे चेंज करें, हमने गलती से जब एप्लीकेशन फॉर्म अप्लाई किया था तो कैटेगरी गलत हो गई। तो स्टूडेंट्स आपको इसका भी मैं प्रॉपर सॉल्यूशन दूंगा। आप काउंसलिंग के टाइम में, अगर आप काउंसलिंग के टाइम में करना चाहते हो अपनी कैटेगरी को चेंज तो आप कर सकते हो स्टूडेंट्स। इसका भी मैं आपको प्रॉपर प्रोसेस है वो बताऊंगा स्टूडेंट्स। और आप हमारी मेंबरशिप लेना चाहते हैं, आप पूरा काउंसलिंग प्रोसेस आप मेरे द्वारा या मेरी टीम के निर्देशन में अगर आप पूरा काउंसलिंग प्रोसेस करवाना चाहते हो तो उसके लिए आप हमारे कॉन्टैक्ट नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हो। व्हाट्सअप नंबर आपको स्क्रीन पे मिल जाएंगे, या फिर आपको ऑफिशियल वेबसाइट पे विजिट करके हमारा रजिस्ट्रेशन करके आपको मेंबरशिप ले सकते हैं स्टूडेंट्स। इसके साथ स्टूडेंट्स काफ़ी मेहनत लगा है, काफ़ी टाइम स्पेंड किया है। चैनल पर नए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना स्टूडेंट्स। और ऑल अबाउट जो काउंसलिंग प्रोसेस होता है आईआईटी का, एनआईटी का, काउंसलिंग का, हर स्टेप बाय स्टेप आपको स्टूडेंट प्रॉपर सॉल्यूशन के साथ आपको जो है वीडियो मिलते रहेंगे स्टूडेंट्स। और आपका और भी कोई डाउट है और भी किसी प्रकार का आपको वीडियो चाहिए तो आप कमेंट करके जरूर बताना। और हमारा नेक्स्ट वीडियो आने वाला है, नेक्स्ट वीडियो आने वाला है सभी आईआईटीज़ के लिए। जैसे सभी आईआईटीज़ का हमने seat matrix डिस्कस किया है, वैसे ही हम सभी आईआईटीज़ का ये भी डिस्कस करेंगे कि सभी कैटेगरी वाइज की कौन सी कैटेगरी के लिए मिनिमम रैंक क्या चाहिए। जैसे आईआईटी दिल्ली के लिए मिनिमम रैंक, एसटी कैटेगरी को क्या चाहिए, ओबीसी को क्या चाहिए, ईडब्ल्यूएस को क्या चाहिए। इस प्रकार हम सभी आईआईटीज़ का एनालिसिस करके हम अलग-अलग वीडियो हमारे डेली आते रहेंगे स्टूडेंट्स। तो बहुत-बहुत धन्यवाद।